तो हम बात कर रहे हैं Low Blood Pressure, और Low Blood Pressure को कनेक्ट कर रहे हैं Anxiety, डिप्रेशन और स्लीप डिसऑर्डर। ये कहीं ना कहीं एक दूसरे से कनेक्टेड है। तो सबसे पहले Low Blood Pressure को फाइनल करने के लिए, उसको एक्सप्लेन करने के लिए हमें Anxiety वाले नेचर को समझना पड़ेगा। तो अगर आप देखें तो 70% लोगों में जो एंक्सियस नेचर के लोग हैं, वो जब Anxiety वाले थॉट्स चलाते हैं या चलता है तो उनके ऑर्गन श्रिंक करते हैं, चाहे वो लंग्स, मसल्स या जो सीक्रेशंस हैं, जितने हार्मोन्स, हार्मोनल है, ग्लैंड है, वो श्रिंक करेंगे, नर्व्स, ये सब श्रिंक करते हैं। अब अगर ये श्रिंकिंग का प्रोसेस चलता है, ब्लड प्रेशर और लो होता है, ब्लड का फ्लो कम होता है और उनके फेंट होने के चांसेस भी बढ़ जाते हैं। साथ साथ स्लीप डिसऑर्डर ऑटोमेटिकली हाथ लग जाता है, वो तो गिफ्ट में मिल जाता है, क्योंकि जब बॉडी ही सपोर्ट नहीं दे रही, बॉडी डाउन हो रही है, मतलब जैसे नहीं कहते कि शरीर ठंडी पड़ रही है, शरीर गर्म नहीं होती ऐसे लोगों की, शरीर ठंडी पड़ने लगती। समझ गए मेरी बात? क्योंकि ब्लड का फ्लो लेस हो रहा है। तो ऐसे लोगों को, खास करके जो Low Blood Pressure और एंक्सियस हैं, Anxiety वाले, ऐसे लोगों को क्या करना चाहिए कि इमीडिएट इफेक्ट आ जाए। तो मैं हमेशा काफ मसल्स की बात करता हूँ, है ना, जिसमें हील अप एंड डाउन की बात करता हूँ, है ना, लेकिन वो हाई ब्लड प्रेशर के लिए, उसमें हाई ब्लड प्रेशर को कंट्रोल करने के लिए मैं करवाता हूँ, क्योंकि ब्रेन की नर्व्स को थोड़ा पंप अप करे और हार्ट को ज़्यादा ब्लड का फ्लो मिले और बेटर मिले, ताकि ब्लड का प्रेशर कम, स्ट्रेस का लेवल रिड्यूस हो। लेकिन यहाँ पर ऐसा नहीं, यहाँ पर काफ की मसल्स को कैसे यूज़ करना, आप काफ की मसल्स को टॉवेल से बांध दो, लपेट दो टॉवेल उसमें, या चुन्नी लपेट दो, या कोई जो आप पट्टी बांधते हो ना, बैंड बांध दो उसमें, बहुत हार्ड नहीं, थोड़ा सा टाइट कर दो और फिर हील अप एंड डाउन करो। तो अगर आप काफ की मसल्स पे आपने रैप कर दिया और आप का हील अप एंड डाउन कर रहे हो तो काफ की मसल्स फूलेंगी। Calf heel up and down और काउंटिंग मत करो, इसको 2 मिनट या 3 मिनट का एक टाइम फिक्स कर दो कि 3 मिनट तक ये चलती रहेंगी। तो 3 मिनट तक काफ की मसल्स को इतना फुला दो कि वो टाइट हो जाए, वो जो रैप किया है उसको टकराए हो। मतलब आप ऐसे अगर इसको रैप कर दोगे और ये फूलने लगा तो ये टाइट होगा, ये हिस्सा टाइट हो जाएगा काफ की मसल्स। अब वो काफ की मसल्स को इतना टाइट कर दो, 2-2 मिनट के 3 अगर राउंड कर लिया, वैसे जब हम लोग बहुत Anxiety और स्लीप डिसऑर्डर और Low Blood Pressure पर काम करते हैं तो इसको 10-10 मिनट कराते हैं, 11-11 मिनट कराते हैं एक ही स्ट्रेच में। ये बंधा रहना चाहिए ताकि प्रेशर, प्रेशर अब टाइट हो, टाइटनेस क्रिएट करो ताकि प्रेशर, ब्लड का जो प्रेशर है और नर्व्स पर स्ट्रेस है बहुत ज़्यादा आ जाए। फिर ब्रेन की नर्व्स खुलने लगती हैं, इवन की ब्लॉकेज भी, इवन की इस टेक्निक से ब्लॉकेज भी, इस टेक्निक से मैंने जो काफ मसल्स में आपकी ब्लू नर्व्स दिखती हैं, जो बहुत मोटी मोटी इवन की उंगली के बराबर नर्व्स है, मैंने सॉल्व किया है। वो सॉल्वेबल नहीं होती, Varicose Veins सॉल्व नहीं होती, जान लो आप, क्योंकि ये सब इंटरकनेक्टेड है ना। आपकी नर्व्स में ब्लड का फ्लो नहीं हो रहा है, आप Low Blood Pressure में जा रहे हैं, आपकी Anxiety वैसे ही बढ़ रही है, स्लीप डिसऑर्डर हो गया है, अब आपकी वेन्स सब तो फूलेंगी ही ना, और क्या होगा। वेन्स जो Varicose Veins है, ये तो साइन है कि हार्ट जा रहा है। Varicose Veins साइन है कि हार्ट अब जा रहा है, अब संभाल लो उसको। इवन की जहाँ मैं कह रहा हूँ कि इतना तो नहीं, कम से कम इतनी मोटी मोटी वेन्स को मैंने सॉल्व किया है सिर्फ यही टेक्निक्स। तो बेसिकली Low Blood Pressure भी ऐड कर लो, Anxiety, varicose veins, sleep disorder तो सॉल्व हो ही जाएगा। तो अगर स्लीप डिसऑर्डर है तो इसको रात में कर लो, तो रात में आपका Low Blood Pressure भी ठीक हो गया, क्योंकि रात में 99% Low Blood Pressure वालों को प्रॉब्लम होती है, वहीं पे हार्ट की प्रॉब्लम होने के चांसेस होते हैं, फ्रीज होने के चांसेस होते हैं, क्योंकि मून का इफेक्ट है, कूलिंग है, माइंड रात में ज़्यादा एक्टिव होता है, Anxiety ज़्यादा चलने लगती है, क्योंकि बॉडी का फंक्शन तो है नहीं और एंक्सियस नेचर है हमारा, तो हम सोचने की क्रिया ज़्यादा करते हैं। तो उस समय ब्लड का फ्लो लो होने का, हार्ट पर प्रेशर ज़्यादा, फ्रीज होने का, स्लीप डिसऑर्डर वैसे ही ज़्यादा चांसेस होते हैं। इसीलिए अगर हम रात में सोने के पहले 10-15 मिनट पहले सिर्फ दो एक्सरसाइज करें, Low Blood Pressure, Anxiety, sleep disorder गया और ये Varicose Veins भी गया। तो एक घंटा या सवा घंटा या दो घंटा पहले, वैसे मैं मानता हूँ कि एक घंटा पहले ही कर लिया जाए। आप रैप करके काफ मसल्स को रैप करो, बैंड बांधो और एक्सरसाइज 10 मिनट करो, हील अप एंड डाउन। लेकिन जैसे ये फर्श है और आपने रख दिया पैर, ही उठाया आपने और हील को नीचे रखा, जमीन पे मत रखो, और रैप किए हुए, बांधे हुए, जैसे कभी भी कभी आप देखो पुराने लोग ना, जब वो बहुत दिन भर, औरतें खास करके जब एक्सट्रीम थक जाती थी पुराने समय में, आज के 30 साल पहले की मैं बात कर रहा हूँ, तो वो बैंड बांध करके अपने को रिलैक्स कर लेती थी। पाँव इसलिए आराम पड़ जाएगा, बहुत सारी डिजीजेस से बच सकते हो इसमें। तो वो इसी तरह टेक्निक यूज करती थी, लेकिन हम लोग साइंटिफिक वे में थोड़ा सा कर लेते हैं कि बैंड बांधो, हील अप एंड डाउन करो और काफ मसल्स को पंप करते जाओ। काफ मसल्स फूलता जा रहा है। आपकी जो VaricoseVeins में भी ब्लड सर्कुलेशन होने लगा, प्रेशर बढ़ रहा है। अब प्रेशर आपके ऊपर आ रहा है, हार्ट की तरफ, ब्रेन की तरफ, स्पाइन की तरफ ब्लड का फ्लो बहुत भयंकर बढ़ रहा है, राइट। अब ब्रेन में जो Anxiety और डिप्रेशन की फीलिंग है वो डाउन, वो कंट्रोल हो गया, एनर्जी फील होने लगी, ठीक है। अब नीचे से ऊपर ब्लड का फ्लो पहुंच रहा है, सप्लाई हो रही है, हार्ट बेहतर हो रहा है, आपकी जो हार्ट बीट डाउन हो रही थी वो भी बेहतर हो रही है, क्लियर। अब इसके बाद इसका काउंटर क्या करें, क्योंकि प्रेशर तो दे दिया, अब आप इसको मान लो पाँच पाँच मिनट की या दो दो मिनट की, दस दस मिनट की, ये तो हम लोग डिस्कस करते हैं कि क्या प्रोसेस होना चाहिए। टाइमिंग, टाइमिंग बाद में फिक्स कर लो कि हाँ दो दो मिनट का मान लो स्टार्टिंग में कर लिए। अब इसको करने के बाद इसका काउंटर क्या किया जाए। अब इसके बाद आपने काफ मसल्स में पेन क्रिएट कर दिया है, पेन प्रोड्यूस किया कि उसके बाद आपको थकान महसूस होएगी क्योंकि पेन हो गया ना। तो अब आप क्या करो कि अपने पैर को 60 डिग्री पे वॉल पे उठा के रख दो, लेट जाओ, बैक पे लेट जाओ, बैक पे लेट करके और अपने दोनों पैर को 60 डिग्री पे उठा के वॉल पे अटका दो। अब क्या टेक्निक यूज किया, ब्लड के फ्लो को जो पैरों में खास करके जो काफ मसल्स में बहुत ज्यादा स्ट्रेस था, खिंचाव क्रिएट किया था, पैदा किया था, उसके सारे ब्लड को नीचे उठा लाया, रिवर्स कर दिया। जब रिवर्स कर देंगे पांच मिनट के लिए और फिर डाउन करेंगे, दो चार मिनट से ज्यादा आप उठे नहीं, जगे नहीं रह सकते, सो जाएंगे। ब्लड का प्रेशर नॉर्मल हो जाएगा, आपका इवन की लंबर आपका ठीक हो जाएगा, आपकी न्यूरो प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। खास करके इसमें कंडीशन ये है कि किसी को कमर में कोई प्रॉब्लम है या नहीं, ये सारी कंडीशन देखी जाती है। तो इसीलिए Personal Diagnosis कुछ डिजीजेज में होती हैं, पर यहाँ हम कॉमन बात कर रहे हैं। तो जब इसको होल्डिंग करके ये दोनों एक्सरसाइज काफ मसल्स की और फिर उसका रिवर्स जब आप कराते हैं तो आपका ब्लड प्रेशर तो नॉर्मल होता ही, Low Blood Pressure ठीक हो जाता है। मतलब उसकी तो कोई वैसे मेडिसिन होती नहीं कि Low Blood Pressure को अप करेंगे, वो कोई मेडिसिन नहीं हो सकती, केवल वही नमक पानी पिलवा पिलवा के रख देते हैं, एक और उसके साइड इफेक्ट होने लगते हैं, तो वो कंट्रोल हो जाएगा। Anxiety तो कंट्रोल होता ही है और न्यूरो से रिलेटेड प्रॉब्लम बहुत सॉल्व हो जाती है। VaricoseVeins तो छः महीने में ठीक हो जाए, पर कोई प्रैक्टिस ढंग से करने वाला हो तब ना। न्यूरो की प्रॉब्लम मैक्सिमम सॉल्व हो सकती है इससे।
गुरुजी जैसे यही कॉम्बिनेशन अगर हाई बीपी है।
हाई बीपी में नहीं कर सकते। देखो, जब हाई बीपी में ये कॉम्बिनेशन इसलिए नहीं यूज कर सकते क्योंकि रैप किया हुआ है आपने, प्रेशर और बढ़ा रहे हो आप ऊपर की तरफ, तो आप हटा दो, हल्के में कर दो, नॉर्मल कर दो, और फिर डिफरेंट वे में करो कि सीढ़ी पे जो मैं करवाता हूँ ना, सीढ़ी पे करवा के स्ट्रेचिंग नीचे देता हूँ कि ये सीढ़ी है और आपने दोनों पैर को, पंजे को यहाँ रखा और हील को डाउन कर दिया, काफ मसल्स की स्ट्रेचिंग वहाँ ज़्यादा करते हो आप रेदर देन पंपिंग। तो अगर आप देखो तो जितने भी हाई ब्लड प्रेशर से रिलेटेड प्रॉब्लम होती हैं उनको अगर उनकी नर्व को स्ट्रेच कराओ तो ब्रेन में जो स्ट्रेस है वो रिड्यूस हो जाए इमीडिएटली। और ये मैं ऐसा नहीं कह रहा हूँ कि चार छः घंटा लगेगा, उसी समय होना चाहिए, क्योंकि माइंड आपके ब्रेन से और ब्रेन आपकी स्पाइन से फुली कनेक्टेड है, नर्वस सिस्टम है ना। तो जब आप पैर की काफ मसल्स की नर्व को खींचते हो, वेन्स को खींचते हो, तो इमीडिएटली वो स्पाइन को मैसेज देती है और स्पाइन के थ्रू ब्रेन को आराम से कंफर्टेबल मैसेज मिलता है। उसमें नीचे ज़्यादा करना होता है, ऊपर नीचे भी करते हैं बट वो रैप नहीं करते। लेकिन Low Blood Pressure में रैपिंग होती है, रैप करके और उसको बांध लेते हैं ताकि वो ज़्यादा जब फूले तो टाइट हो, प्रेशर आए। तो जब आप इसको रैप कर दोगे और इसको नीचे से हवा भरोगे तो ये टाइट होगा, धीरे धीरे फूलेगा तो, तो टाइट होगा, जितना टाइट होगा, और वो उसने होल्ड कर रखा है, रैप की हो तो होल्ड कर रखा है और टाइट हो रहा है, तो ये चीजें ब्रेन को सबसे ज्यादा और नर्वस सिस्टम को रिलीफ देती है। यहाँ तक कि जैसे एक मान लो पाइप है, सपोज एक पाइप है और उसके अंदर ब्लॉकेज है, ठीक है ना। अब आप उसके अंदर जा नहीं सकते, आप उसके अंदर एयर भरो और प्रेशर दो, प्रेशर क्रिएट करो और फिर छोड़ो बाद में लास्ट में, तो वो पाइप साफ हो जाएगी। आप पानी की पाइप कैसे साफ करते हो, आप एक बॉटल कैसे साफ करते हो, ये बॉटल आप साफ करते हो, आप इसमें हाफ पानी भरते हो और इसको बंद करके और हिलाते हो, आप मूव करते हो, मूवमेंट ज़्यादा करते हो। अब वहां पर तो ऐसी कोई टेक्निक है नहीं आपके पास, काफ मसल्स में तो ऐसे ब्लड में जो ब्लड का फ्लो है उसमें क्या टेक्निक है आपके पास, तो आप रैप करते हो। रैप करके, ये पुरानी टेक्निक्स होती थी, हालांकि पुरानी टेक्निक्स में जो बहुत पुराने पुस्तकों में लिटा करके बांधा जाता था, बांधते थे और उसके बाद उस काफ मसल्स को पीटते थे, जो एक गोला सा नहीं होता मारने का, मुगदर टाइप का होता है, उससे वो मारते थे उसको, और उससे वो मसाज करते थे, ऐसे ऐसे हिला, रोल करते थे, कपड़ा बांध के रोल करते थे। लेकिन यहाँ पर अगर हम रोल करने वाला कोई दूसरा आदमी है ना, आप लेटे हैं, रोल कोई दूसरा कर रहा है, बट यहाँ पर वो मैसेजिंग आप खुद करोगे, यहाँ तक नहीं जा रहा है ना। अब काफ मसल से ब्रेन और जो डिसीजन देने वाला है वो यहाँ से कनेक्टेड है, तो ये कोऑर्डिनेशन हमेशा होना चाहिए। इसीलिए हमेशा एक्सरसाइज या जो हम अपने सेल्फ एफर्ट वाली एक्सरसाइज करते हैं वो ज़्यादा बेनिफिशियल होती है, उसमें परमानेंसी होती है, वो परमानेंट है, डिपेंडेंट नहीं है ना। ब्रेन को डिपेंडेंसी की ट्रेनिंग डायरेक्टली तो हार्मफुल है ही, इनडायरेक्टली और हार्मफुल है। ब्रेन को खुद ही ट्रेन कर रहे हो, तो आप स्पेशली ये ट्रेनिंग दे रहे हो, इसको ट्रेनिंग दे रहे हो कि आप वहां पर प्रेशर क्रिएट करो, तो आपको इतने अमाउंट में भी पता चल जाएगा कितने अमाउंट में प्रेशर दो, सामने वाला कितना रोल कर रहा है इतना अमाउंट में थोड़ा ना मालूम चल जाएगा आपको। तो जब ज़्यादा पेन होने लगेगा तो आप रोक दोगे कि भैया मत दबाओ यार, बहुत हो गया कि नहीं। पर यहाँ अमाउंट में, अब जैसे एक छोटे बच्चे को माँ फीड करा देती, अब अगर उसको ये मालूम भी हो कि भाई पेट भर रहा है, लेकिन माँ को तो मालूम नहीं ना कि कितना फीड कराना है। अब वो जब चिल्लाने लगेगा तो माँ समझ लेगी कि भाई चलो भर गया, लेकिन इतने में तो वो ज़्यादा हो ही जाता है ना, वो चिल्लाएगा बाद में ना, दो चार कौर तो ज़्यादा चला गया। लेकिन यहाँ पर जब आप खुद डिसाइड करते हो तो आप बहुत एक्यूरेट होते हो, इवन कि एक कौर भी आप एक्स्ट्रा नहीं ले सकते। पहले भी आपका माइंड ये डिसाइड कर लेगा नहीं यार ये ठीक नहीं है, ये ठीक नहीं, बंद कर दो। तो एक्यूरेसी देखो ना, तो सेल्फ मैनेजमेंट में हमेशा बहुत एक्यूरेसी होती है। डिपेंडेंसी जहाँ पे वहाँ एक्यूरेसी हो ही नहीं सकती ना, वहाँ एक्यूरेसी कैसे होगी, क्योंकि दूसरा कर रहा है ना। और वहाँ पर बस यही है कि एक्सट्रीम होगा तो चिल्लाओगे आप, पर डिसाइडिंग कैपेसिटी नहीं। तो अगर ये वाली टेक्निक अपनाते हैं तो यहाँ तक कि Low Blood Pressure भी, जो Varicose Veins है, ये सब सॉल्व प्रॉब्लम, और न्यूरो को तो है ही।